आज हम बात करेंगे गबापिन एंटी के बारे में गबापिन एंजी टैबलिट दो दवाईयों का कॉम्बिनेशन है गबापेंटिन और नौर्ट्रिप्टलीन जिसका उपयोग नियूरोपैथिक पेन के इलाज के लिए किया जाता है गबापिन एंटी बहुत सारे स्ट्रें की क्या होते हैं गबापिन एंटी टैबलिट दो दवाईयों का कॉम्बिनेशन है अगर हम यह जान पाए कि इसमें जो दवाईयों का कॉम्बिनेशन है वो कैसे काम करता है तो हम बिलकुल आसानी से समझ जाएंगे कि इसका उपयोग नियूरोपैथिक पैन में क्यों किया पहला है गाबापेंटिन यह एक anti-convulsants नामक दवाओं के एक क्लास में आता है anti-convulsants क्या होते हैं एक प्रकार की दवा होती है जिसका उपयोग ब्रेन में abnormal electrical activity को prevent करके seizure या convulsions को रोकने या इलाज करने के लिए उपयोग किया जाता है गबापेंटिन कैसे रोकता है, कन्वल्शन्स को ये समझते हैं गबापेंटिन ब्लड ब्रेन बैरियर को स्वतंत्र रूप से पार कर सकता है और निूरो ट्रांस्मिटर्स पर कार्य करता है ब्रेन के अंदर अलफा 2 डेल्टा 1 नाम के रिसेप्टर्स होता है जो वॉल्टेज गेटेड कैल्सियम चैनल्स को मॉजूलेट करते हैं और अबनॉर्मल इलेक्टिकल अक्टिविटी कम करते हैं जिससे नर्व्श शांत रहती हैं और दर्द में आराम मिलता है और कन्वल्शन्स भी नहीं होते दूसरा है नौर्ट्रिप्टाइलाइन एक ट्राइसिकलिक अंटिडिप्रेसंट है जो केमिकल मेसेंजर्स सेरोटोनिन और नौर अड्रेनलिन के लेवल्स को बढ़ाता है जो ब्रेन में पेन सिगनल्स की गती को रोकता है साथ में वे नौरोपैथिक दर्द डैमिज्ड नसों से दर्द से रिलीव देते हैं क्या आप जानते हैं सेरोटोनिन और नौर अड्रेनलिन क्या होते हैं कहां होते हैं और क्या काम करते हैं चलिए समझते हैं क्या होते हैं नौरो ट्रांस्मिटर्स होते हैं रोल निभाते हैं आपने देखा दोनों मेडिसिन्स आपके ब्रेन में जाकर उन केमिकल मेसेंजर्स को रोक कर काम करती हैं जो नियूरोपैथिक पेन का कारण बनते हैं जानकारी अच्छी लगी तो लाइक और शेर करना न भूले और ऐसी महत्वपूर्ण जानकारी पाने के लाइक और सब्सक्राइब करे दे फर्मेसिस चैनल को